दोस्तों, अगर आप Paytm Wallet से अपना पैसे को अपने बैंक खाते में ऐड करना चाहते हैं, यानी कि ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आज मैं आपको एक बहुत ही कमाल का मेथड बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप अपने Paytm Wallet का पैसा जो है अपने Bank Account में विदाउट किसी चार्ज के, बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कहीं भी मिस मत करना, क्योंकि दोस्तों अगर आप मिस कर जाओगे फिर आप comment करने लग जाओगे कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। तो याद रखिएगा, एक एक स्टेप आपको ध्यान से देखना है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं डायरेक्टली अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर। दोस्तों, Paytm Wallet से डायरेक्ट आपको कैसे Bank Account में पैसे को ट्रांसफर करना है बिना किसी चार्जेस के, तो आप वीडियो को पूरा देखो, उसके बाद आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि कैसे आपको बहुत ही ईजी तरीके से ट्रांसफर करना है। अभी मैं आपको यहाँ पर जो है अपना Paytm Wallet का बैलेंस दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं बैलेंस एंड हिस्ट्री में जाता हूँ और यहाँ पर देखिएगा मेरे Paytm Wallet में अभी दस रुपये का बैलेंस अवेलेबल है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, Paytm Wallet पे क्लिक करता हूँ, अभी यहाँ पर देखिएगा मैंने दस रुपये यहाँ पर देखिएगा ये जो मेरा बैलेंस है इसको मैं बैंक में ट्रांसफ़र कर लेता हूँ और यहाँ पर देखिएगा मैं इसको पूरा का पूरा कंफर्म करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा पैसा अभी ये ट्रांसफ़र हो चुका है। और यहाँ पर देखिएगा Bank Account में पूरा का पूरा दस रुपये का पेमेंट हमें मिल चुका है वापस। अगर मैं आपको यहाँ पर दोबारा से पेटीएम का वॉलेट आपको चेक करके दिखाऊं तो अगर मैं यहाँ पर बैक करूं और दोबारा से थोड़ा सा पेज को यहाँ पर रिफ्रेश करूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी थोड़ा सा टाइम ले रहा है रिफ्रेश होने में। चलिए हम दोबारा से यहाँ पर बैलेंस एंड हिस्ट्री पर चेक करते हैं और Paytm Wallet में आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा अब हमारा जो पैसा था Bank Account में ट्रांसफर हो चुका है। और कैसे मैंने किया, देखो दोस्तों बहुत ही सिंपल मेथड है कि आपको सबसे पहले अपने प्रोफाइल पे के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिएगा सेटिंग्स है और हो सकता है दोस्तों ये ऑप्शंस आपको बाद में ऊपर नीचे दाएं बाएं मिल जाए, क्योंकि आपको पता है कि जैसे हर एप्लीकेशन बीच बीच में अपडेट होता रहता है तो ठीक उसी तरीके से पेटीएम भी फ्यूचर में अपडेट होगा, तो हो सकता है इसके ऑप्शंस आपको ऊपर नीचे दिख जाए। तो सेटिंग्स में हम जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेव्ड एंड Bank Account आपको यहाँ पर दिखेगा। पेमेंट सेटिंग के नीचे आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अभी यहाँ पर देखिएगा हमारा Bank Account यहाँ पर लिंक है और यहाँ पर देखिएगा उसके नीचे add money refund bank to secure, आपको इसको सिंपल ऑन करना है। और जैसे दोस्तों आप ऑन करेंगे, अब मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ ऐड करके कि यहाँ पर हम जाते हैं बैलेंस एंड हिस्ट्री में, दोबारा से हम जाते हैं Paytm Wallet में और अभी यहाँ पर देखिएगा अभी हम ना कुछ पैसा यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर ऐड मनी टू वॉलेट पे हम जाएंगे, पचास रुपये हमने टाइप किया। अब हम यहाँ पर प्रोसीड कर लेते हैं और जो भी हमारा पेमेंट है हम सबसे पहले बैंक से इसको ऐड कर लेते हैं। चलिए मैं इस यहाँ पर अपना पिन एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रहा है। अब हमारा यहाँ पर जो है पैसा ऐड हो चुका है। और दोस्तों बहुत बार होता है क्या है कि हम अपने वॉलेट में पैसा ऐड करते हैं लेकिन गलती से वो ज़्यादा पैसा हमारे वॉलेट में जो है ऐड हो जाता है। तो उस कंडीशन में अगर हम जो है Bank Account में ट्रांसफ़र करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा चार्ज लगता है। अभी देखिएगा दोबारा से मैं यहाँ पर बैलेंस एंड हिस्ट्री में जाऊँ तो यहाँ पर देखिएगा पचास रुपये का बैलेंस हमारा आ चुका है। क्लिक करूँगा और यहाँ पर अब वॉलेट दिख रहा है, Paytm Wallet पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखिएगा पचास रुपये हमारे वॉलेट में आ चुके हैं। तो सिंपल जब आप उस ऑप्शंस को ऑन कर लेंगे ना तो आपके सामने यहाँ पर रिफंड टू सिक्योर आएगा और जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद देखिएगा कन्फर्म करेंगे और एक भी पैसा यहाँ पर चार्ज नहीं हो रहा है, पूरा का पूरा कंफर्म हमने किया और विद इन सात दिन के अंदर अंदर आ जाता है। लेकिन ये बिल्कुल पाँच मिनट में आपके Bank Account में इस तरीके से क्रेडिट हो जाते हैं, आपने देखा। अब दोस्तों हो सकता है बहुत सारे दोस्तों का यहाँ पर कंफ्यूजन हो और सवाल हो कि यार अगर हमारा ये पैसा Bank Account में ट्रांसफ़र हो जाए, लेकिन अगर हमारे फ्रेंड या कोई हमें पेटीएम में पैसा भेजता है तो हमें उसको कैसे अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। तो दोस्तों देखिए उसको ट्रांसफ़र करने के एक अलग मेथड है, उसका अलग एक ट्रिक है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं कि कैसे आपको किसी और से रिसीव किया हुआ पेटीएम पे पैसा, Paytm Wallet पे पैसा कैसे आपको ट्रांसफ़र करना है, क्योंकि उसको नहीं आप ट्रांसफ़र कर सकते डायरेक्ट तरीके से, क्योंकि उसके लिए अलग मेथड है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमने जो खुद का ऐड किया हुआ पैसा है उसी को हम बैक टू जो है अपने Bank Account में कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपको वीडियो देखनी है कि अगर आप किसी और से रिसीव करते हैं तो उसको कैसे ट्रांसफ़र करना है, उसका भी हमने पहले से वीडियो बना रखा है। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको आई बटन पर ऊपर लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा।
I hope दोस्तों आप अपने Paytm Wallet का पैसे को अपने Bank Account में ट्रांसफर करना सीख गए होंगे बिना किसी चार्ज के। हालांकि दोस्तों अगर आपको अदर से कहीं से पैसा आता है Paytm Wallet में तो आपको उसको कैसे ट्रांसफर करना है उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आप, आपको ऊपर आई बटन पर वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। और हाँ दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। और अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है तो आप comment कर देना या फिर आप डायरेक्टली मुझे Facebook, Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।